Hello and welcome friends, Python सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। आइए Dict डेटा टाइप का एक और एग्जांपल देख लेते हैं। सबसे पहले तो Python की आईडीएलई ओपन कर लेता हूं। तो ये Python की आईडीएलई है और आप अगर कोई और आईडी यूज करते हैं तो उसको भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर फाइल पे चलता हूँ, न्यू फाइल ले लेता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक लिस्ट बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ माई लिस्ट। तो इस तरीके से ये लिख दिया मैंने माई लिस्ट और is equal to. अब इसमें क्या करता हूँ ना, कर्ली ब्रेसेस ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पर नाम लिखता चला जाता हूँ। लाइक जैसे मान लीजिए मैंने टीचर्स का नाम आ, मुझे लिखना है, ठीक है, या फिर किसी एक टीचर का भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आ, जैसे सपोज कीजिए कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ T E A C H E R, तो कोई टीचर है जिनका नाम मैं लिखूंगा और ये कुछ इस तरीके से क्लोज कर दिया और यहाँ कोलन लगा लिया। अब यहाँ पर टीचर का नाम क्या है वो नाम यहाँ पे हमें देना है। तो यहाँ पे टीचर का नाम है जैसे मान लीजिए सूरज सर, तो ये मैं अपना ही नाम ले लेता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ S U R A J Suraj और यहाँ पे अंडरस्कोर सर, तो ये सूरज सर लिख दिया मैंने। अब इसको क्लोज कर दीजिए, डबल कोट्स जो ओपन किया था, फिर कॉमा देते हैं और कॉमा देने के बाद देखिए यहाँ पर ये ईयर कर देता हूँ, ईयर, तो दोनों ही चीजें आ जाएंगी। देखिए तो है ये टीचर्स लिखा हुआ है, सूरज सर लिखा हुआ है, तो ये स्ट्रिंग तो है ही है इसमें। अब इसको मैं क्लोज करता हूँ, ईयर ईयर लिखा हुआ है, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। मान लीजिए कब से पढ़ा रहे हैं, तो मान लीजिए कि यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कंप्यूटर साइंस पढ़ाना चालू किया था दो हज़ार सोलह से, तो यहाँ पर मैं दो हज़ार सोलह लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ईयर करके और फिर सिंपली यहाँ पे लिखेंगे दो हज़ार सोलह, तो ये हो गया, और दो हज़ार सोलह ये लिख भी दिया मैंने, ठीक है। तो अब ये हो गया। अब आपको कुछ नहीं करना, आप सिंपली इसको क्लोज कर दीजिए, एंटर करके नीचे आइए, ठीक है। और नीचे आने के बाद क्या करना है, नीचे आने के बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ a is equal to, अब इसमें वैल्यूज का प्रयोग करेंगे हम। तो यहाँ पर मैंने इसको नाम दिया है क्या, यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको नाम दिया था माई लिस्ट, तो ये लिख दिया मैंने माई लिस्ट और यहाँ पर लिखेंगे डॉट वैल्यूज, कुछ इस तरीके से डॉट वैल्यूज लिख दीजिए, ब्रैकेट ओपन कीजिए, ब्रैकेट क्लोज कीजिए। अब ये हो गया। अब यहाँ पर जब ए को प्रिंट करवाएंगे तो ये प्रिंट होकर आ जाएगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये प्रिंट होकर आएगा। यहाँ पे ए को प्रिंट करवाया मैंने। अब इसको सेव करवा लेते हैं एक बार, ये सेव करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ से जाकर के इसको सेव कर लेते हैं। बी ए एल के नाम से सेव करता हूँ, डॉट पी वाई लगाना जरूरी, तो ये लगा लिया हमने। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये तो डेटा टाइप तो बता ही रहा है, Dict वैल्यूज सूरज सर और दो हज़ार सोलह, ये दोनों ही प्रिंट होकर आ रहा है। तो ये कुछ इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं इसका। I hope की बात समझ में आई होगी।